मुकेश अमबानी बलही दुनिया की टोप 10 अरापत्यों के लिस्ट में से भार हो गई हो लेकिन कुल 73.1 बिलियन डॉलर के साथ वे भारत के सबसे अमीर व्यक्ति बने हुए हैं और उनकी Reliance Industries Limited, दूर संचार, पैट्रोलियम, रिटेल, मीडिया से लेकर खेल और गेमिंग तक देश के सभी प्रमुक डिविजनों या सेक्टरों में अपनी पकड़ बनाए हुए हैं और परतेक छेतर में इसके प्रती काम करने वाली एक समरपित कमपनी हैं मुकेश अंबानी की Reliance Industries Limited के पास साथ कमपनिया है अब जानते हैं कि इन कमपनी में क्या-क्या काम होता है Reliance Retail 2006 में इसताभी Reliance Retail दशकों से भारत के रिटेल कमपनियों में से एक है जो प्रीमियम खरीदारी के साथ साथ कस्टूमर को गुड एक्सप्रियंस देने में भी गर्व करती है Reliance Retail के अंतरगर Reliance Fresh, Reliance Digital, E-Commerce Platform, AGO, Reliance Jewels और Reliance Trends आते हैं Reliance Life Science यह है एक Research Organization है जिसमें Biotherapeutics, Pharmaceuticals, Clinical Research Services, Regenerative Medicine और Molecular Medicine को ऑपरेट करती है Reliance Life Science नवी मुंबई में 20 एकड में बना हुआ है जिसे धिरुबाई अंबानी Life Sciences Center के नाम से जाना जाता है तीसरा है Reliance Jio Infacom Limited 2015 में Reliance Jio Infacom Limited की स्तापना के बाद से रिलाइनस Jio भारत में सबसे बड़े Mobile Network Operator में से एक बन गया है जो अपनी 4G Network और Fiber सेवा के माधियम से पूरे भारत में उस चिगती Internet और Network coverage प्रदान करता है 2019 में Reliance Jio ने Fiber to Home Services जैसे Broadband, Television और Gaming को बढ़ावा दिया है चौता है Reliance Petroleum दुनिया बर की टोव Petroleum कंपनियों में Reliance Petroleum को गिना जाता है Reliance Petroleum High Speed Diesel, Petrol, Auto LPG, Lubricates, Aviation Fuel और Packed LPG प्रदान करता है और Two-Wheel Air, Hawaii Charge, Krashy, उपकरण और बाहरी Engineering वहानों को भी पूरा करता है 5. Network 18 Network 18 Media and Investment Limited या Network 18 Group एक बाहरतिये मीडिया कंपनी है इसके मालिक मुकेश अंबानी की Reliance Industries है 1996 में एक Private Limited कंपनी होने के बाद इसे 2006 में एक Public Limited कंपनी में परिवर्तित कर दिया गया है और 2014 में Reliance Industries द्वारा Acquired कर लिया गया 6. Football Sports Development Limited IMG Reliance और Reliance Industries के बीच Collaboration है यह Indian Super League भारत की Premium Football Championship का मालिक है जिसने अक्टूबर 2014 में किक मारी थी इस लीग में वर्तमान में 11 फुटबॉल क्लब हैं जिसमें बैंगलूरू FC, चैन्नाइयन FC, एटी के मोहन बागान, एफसी गोवा आधिशामिल है Reliance Industries के पास Movement Indians की किर्केट टीम भी है जो IPL में खेलती है और सात्वा है Reliance Industrial Infrastructure Limited देश में सबसे बड़ी Infrastructure कंपनी में गिना जाने वाला Reliance Industrial Infrastructure Limited Industrial Infrastructure को बनाने का और मैंटेन करने का काम करती है और पैट्रोलियम प्रोडेक्ट, रॉव वाटर, डेटा प्रोसेसिंग और Computer Software से Related Service देने का काम भी करती है